हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फोर्थ के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर थर्टीन की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है एंड बट। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। And is use to join two words और सेंटेंसेस। एंड जो वर्ड है बच्चों, इसे हम दो वर्ड्स को या फिर दो सेंटेंसेस को जोड़ने के लिए यूज़ करते हैं। When the statements are similar. और कब करते हैं? जब दो स्टेटमेंट्स समान हो, it means similarity हो उनमें। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि Ram and Shyam are playing. तो बच्चों यहाँ पर नाम है, दोनों में सिमिलरिटी ये है कि दोनों नाम हैं, तो इन्हें किससे जोड़ा गया है? एंड से। राम और श्याम खेल रहे हैं। But is use to connect two statements. अब बच्चों यहाँ पर बताया गया है कि बट का यूज़ हम कब करते हैं। बट को भी हम दो स्टेटमेंट्स के लिए करते हैं, it means उन्हें जोड़ने के लिए यूज़ करते हैं। दैट एक्सप्रेस अपोजिट आइडियाज़. लेकिन उसमें क्या होता है, उसमें दो अपोजिट आइडियाज़ को एक्सप्रेस किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि राम कॉल्ड श्याम, राम ने श्याम को बुलाया, बट ही वॉज स्टडिंग, लेकिन वह पढ़ रहा था। उसने उसे बुलाया लेकिन वो क्या कर रहा है, वो पढ़ रहा है। तो यहाँ पे दोनों जो आइडियाज़ हैं वो अलग अलग हैं, तो इसे किससे कनेक्ट किया गया है, दोनों स्टेटमेंट्स को बट से। क्वेश्चन है अब मैच द फॉलोइंग सेंटेंसेस. नीचे दिए गए सेंटेंसेस को फॉलो करिए and write the answers in your notebook, और आंसर को अपनी नोटबुक में लिखिए। फर्स्ट है I like tea. अब बच्चों यहाँ पर एंड टेस्टी स्नैक्स ये दिया गया है, इससे मैच किया है, लेकिन बच्चों ये गलत है, आप इसे अमेंड करेंगे। यहाँ पर इसके साथ लगाएंगे I like to tea and coffee, मुझे चाय और कॉफ़ी पसंद है। तो बच्चों यहाँ पर टी और जो कॉफ़ी है ये क्या है, सिमिलर स्टेटमेंट है, दोनों ही पे हैं, तो इसे एंड से कनेक्ट करेंगे और इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है I will take my bat and ball, तो बच्चों इसे इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है her writing is good but her spelling are weak. उसकी राइटिंग तो अच्छी है लेकिन उसकी जो स्पेलिंग्स हैं वो ज़्यादा मिस्टेक करती है स्पेलिंग्स में। तो बच्चों यहाँ पर दो अपोजिट आइडियाज़ हैं, तो इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है सीमा फेल डाउन, सीमा गिर गई but did not get hurt, लेकिन उसको चोट नहीं लगी। तो बच्चों इसके साथ मैच करेंगे। नेक्स्ट है my mother cooks tasty food, मेरी जो मदर हैं वो टेस्टी खाना पकाती हैं एंड टेस्टी स्नैक। बच्चों यहाँ पर दो सिमिलर थिंग्स हैं, अब है question number two, fill in the blanks with and और बट। यहाँ पर बच्चों ब्लैंक्स को एंड और बट के साथ फिल करना है। Write the answers in your notebook. First बच्चों यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है, I like tea and coffee. बच्चों ये भी ड्रिंक है यानी कि पीने का पदार्थ है और कॉफ़ी भी। मुझे चाय और कॉफ़ी पसंद है। I like tea. अब बच्चों हमें यहाँ पर बट का यूज कैसे करना है, मुझे चाय पसंद है but I don't like coffee, लेकिन मुझे कॉफ़ी पसंद नहीं है। नेक्स्ट है बच्चों यहाँ पर एप्पल है और यहाँ पर मैंगो है। I like apple and mango, मुझे एप्पल और मैंगो पसंद है। I like Apple, मुझे एप्पल पसंद है but I don't like mango, लेकिन मुझे मैंगो यानी कि आम पसंद नहीं है। नेक्स्ट है I love cats dogs. तो बच्चे यहाँ पर क्या फिल करेंगे, मुझे कैट और डॉग पसंद है तो यहाँ पर एंड लिखेंगे। I love cats, मुझे कैट्स पसंद है। I don't love dogs, लेकिन मुझे डॉग पसंद नहीं है। तो बच्चों क्या लिखेंगे यहाँ पर, but, but I don't love dogs. Next है I can write with a pencil, मैं एक पेंसिल से लिख सकता हूँ या लिख सकती हूँ। ए पेन, और किससे, एंड ए पेन, और एक पेन से। नेक्स्ट है I can write with a pencil, मैं एक पेंसिल से लिख सकती हूँ। I can not write with a pen, अब बच्चों यहाँ पर नहीं लिख सकती किससे, पेन से, तो बच्चों क्या लिखेंगे, but, but I can not write with a pen. Next है I have a bat a ball, तो यहाँ पर लिखेंगे एंड, मेरे पास एक बैट एंड ए एक बॉल है। नेक्स्ट है I have a bat, मेरे पास एक बैट है। I don't have a ball, लेकिन मेरे पास बॉल नहीं है, तो यहाँ पर लिखेंगे but. Now question number three, use and और but to fill in the blanks. Blanks को फिल करने के लिए एंड और बट यहाँ पर यूज करना है and write the answers in your note. First is I like plums, I don't like apples. मुझे प्लम्स पसंद हैं, मुझे एप्पल्स पसंद नहीं है। तो बच्चों यहाँ पर क्या लिखेंगे, बट, मुझे प्लम्स पसंद है लेकिन मुझे एप्पल्स पसंद नहीं है। नेक्स्ट है टुडे is hot, आज गर्मी है, सनी डे। तो बच्चों यहाँ पर क्या आएगा, एंड, आज बहुत गर्मी है और सनी डे है, गर्मी का दिन है। नेक्स्ट है I have ridden a horse not a donkey, मैंने एक हॉर्स पर राइड की है, सवारी की है, बट not a Dunki, लेकिन एक डंकी की नहीं की। नेक्स्ट है शी हैज वन सिस्टर, उसके एक सिस्टर है, टू ब्रदर्स, तो क्या लिखेंगे, एंड टू ब्रदर्स, और दो भाई हैं। ही ऑन्स अ कार, उसके पास एक कार है अपनी, not a motor bike.
नहीं है क्या मोटर बाइक, तो यहाँ पर लिखेंगे but not a motor bike. उसके पास अपनी एक कार है लेकिन एक मोटर बाइक नहीं है। नेक्स्ट है I am hungry, मैं भूखा हूँ। I don't have food to eat, मेरे पास खाने के लिए भोजन नहीं है। तो क्या लिखेंगे? I am hungry but I don't have food to eat, लेकिन मेरे पास खाने के लिए भोजन नहीं है। बट का सेंस होता है बच्चों लेकिन के अर्थ में आता है। नेक्स्ट है माई कार ब्रोक डाउन, मेरी जो कार है वो टूट गई। I called the mechanic, मैंने मैकेनिक को बुलाया। तो बच्चों क्या लिखेंगे? एंड, मेरी कार टूट गई और मैंने मैकेनिक को बुलाया। ही वर्कड हार्ड फेल्ड, उसने कठिन परिश्रम किया, फेल्ड असफल हो गया। तो क्या लिखेंगे? But. He worked hard but failed, उसने कठिन परिश्रम किया लेकिन असफल हो गया। Now question number 4, join the given sentences using and और बट। यहाँ पर एंड और बट का यूज करके सेंटेंसेस को ज्वाइन करिए and rewrite them in your notebook. First is example है शी इज क्लेवर, वह क्लेवर है। शी इज ब्यूटीफुल, किसका यूज करना है? एंड का, वह सुंदर है। शी इज क्लेवर, वह सुंदर है एंड ब्यूटीफुल। बच्चों कैसे करेंगे? She is clever and beautiful, वह बहुत ही क्लेवर और ब्यूटीफुल है। नेक्स्ट है Mister Singh is very old, he is fit. तो बच्चों यहाँ पर बट का यूज करना है। मिस्टर सिंह बहुत बूढ़े हैं, वह स्वस्थ हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे Mister Singh is very old but he is fit. Mister Singh बहुत ओल्ड हैं लेकिन वह स्वस्थ हैं। Next is I went to my bedroom, मैं अपने बेडरूम में गया। I fell asleep, और मैं सो गया। किसका यूज़ करना है बच्चों? एंड का। Answer is I went to my bedroom and fell asleep, मैं अपने बेडरूम में गया और सो गया। Next is Tina had a dog at home, Tina के घर पर एक डॉग है। Tina had a cat at home, Tina के घर पर एक बिल्ली भी है। तो बच्चों एंड से हमें इसे ज्वाइन करना है। Tina had a dog and a cat at home, Tina के घर पर एक कुत्ता और एक बिल्ली है। नेक्स्ट है मीरा लाइक्स जूस, मीरा को जूस पसंद है। She does not like milk, उसे दूध पसंद नहीं है। हमें यहाँ पर बट से इसे कनेक्ट करना है, तो कैसे करेंगे? Meera likes juice but not milk, Meera को जूस पसंद है लेकिन दूध नहीं। Life skill, importance of trees, पेड़ों की importance. The importance of trees, remove carbon dioxide, reduce erosion, provide fruits, fruits मिलते हैं, इरोजन को कम करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड उसे रिमूव करते हैं, ऐड ऑक्सीजन, ऑक्सीजन बढ़ाते हैं, प्रिवेंट फ्लडिंग, बाढ़ को रोकते हैं, कूल आर हाउसेज, हमारे घरों को कूल रखते हैं, प्रोवाइड मेडिसिन्स, हमें दवाइयाँ प्रोवाइड कराते हैं, plant a tree save our earth, सभी बच्चे अपने घर पर एक एक प्लांट लगाएंगे।
We should plant more and more trees for making our environment healthy and beautiful. बच्चों, हमें अपने एनवायरनमेंट को, अपने पर्यावरण को सुंदर और हेल्दी बनाए रखने के लिए अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए। प्लांट अ ट्री टुडे, आज एक पेड़ लगाएं। It will help us breathe tomorrow, ये हमें कल सांस लेने में मदद करेगा। इट मीन्स ये हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड कराएगा। तो सभी बच्चे एक एक प्लांट लगाएंगे। संस्कार शाला, 26 August women's equality day. This day commemorate the adoption of the 19th amendment to the US Constitution. इस दिन को यूनाइटेड स्टेट के संविधान में 19वें अमेंडमेंट, अमेंडमेंट कहते हैं सुधार को, 19वें अमेंडमेंट के लिए कोमेमोरेट किया जाता है। Which granted the women right to vote, जिसने औरतों को वोट करने का अधिकार प्रदान किया। In 1971 the US Congress officially recognized August 26 as women's equality day. 1971 में यूएस कांग्रेस ने ऑफिशियली 26 अगस्त को वीमेंस इक्वलिटी डे के रूप में रिकॉग्नाइज किया। Instead of worrying about what you can not control, जिसे आप नियंत्रित नहीं कर सकते उसकी चिंता छोड़कर shift your energy to what you can create. आप अपनी एनर्जी को, अपनी क्षमता को उसमें लगाएं जिसे आप क्रिएट कर सकते हैं। गेम में है treasure hunt, food, tomato and cucumber sandwich खाएंगे। Activity list family members and emergency phone number. सभी बच्चे जो भी इमरजेंसी फ़ोन नंबर्स हैं और अपने फैमिली मेम्बर्स के नंबर्स की लिस्ट बनाएंगे। Daily routine, begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और बार बार अपने हाथों को धोएं। Complete your homework on time, और अपना गृह कार्य समय से पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.